आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solution पाओ। Download now.
Hello friends, इस क्वेश्चन में क्या गिवन है हमको, on shifting the origin to a particular point the equation x square plus y square minus four x minus six y minus twelve equals to zero transform to capital X square plus Y square equals to K, then K equals to what. ठीक है, आपको के की वैल्यू बतानी है। हमने ओरिजिन को शिफ्ट कर दिया किसी पर्टिकुलर पॉइंट पे, तो जो इक्वेशन थी ना वो ट्रांसफॉर्म होकर ये बन गई, तो आपको के की वैल्यू बतानी है। देखो, अगर हमारा ओरिजिन शिफ्ट हुआ है तो मैं एज्यूम कर लेता हूँ, समझो हमारा एम कॉमा एन पॉइंट पे शिफ्ट हुआ है ओरिजिन अपना, ठीक है, किसी रैंडम पॉइंट पे एम कॉमा एन पे शिफ्ट हुआ है अपना, तो जो अपने नए कोऑर्डिनेट्स हो जाएंगे ना, जो पुराने कोऑर्डिनेट्स थे एक्स कॉमा वाई, वो भी चेंज हो जाएंगे। किसमें, नए कोऑर्डिनेट्स में, capital X comma capital Y में चेंज हो जाएंगे। और जो कैपिटल एक्स की वैल्यू है ना वो हो जाएगी स्मॉल एक्स माइनस एम, और कैपिटल वाई की वैल्यू हो जाएगी स्मॉल वाई माइनस एन के इक्वल मेरी। ठीक है, देखो हमारी ट्रांसफॉर्म होने का इक्वेशन ये बनी है ना, तो कैपिटल एक्स और कैपिटल वाई की जगह पे ये वैल्यू पुट कर देते हैं। ठीक है, स्मॉल एक्स और स्मॉल वाई की वैल्यू मेरी अपनी। तो देखो यहाँ पर इक्वेशन गिवन है हमको x square plus y square equals to K, तो मैं पुट कर रहा हूँ एक्स माइनस एम का whole square plus Y minus N का होल स्क्वायर इक्वल्स टू के। ठीक है, तो इसको एक्सपेंड करते हैं इसको, A square plus B square minus two A B plus A square plus B square minus two A B equals to K. ठीक है, तो ऐसे क्या इक्वेशन मिल रही है, x square plus y square minus two x M minus two y N is equals to K minus M square minus N square. ठीक है, ये इक्वेशन मिल रही है। अब ध्यान से देखो, मेरी जो ये वाली इक्वेशन है और जो क्वेश्चन इक्वेशन गिवन है मुझे, ठीक है, हमने इस इक्वेशन को ट्रांसफॉर्म किया ना इसमें, तो मैंने जब इसमें पुट करी वैल्यू तो मेरे को इस टाइप की इक्वेशन मिल गई अपनी। अब मैं इसको कंपेयर कर सकता हूँ इस वाली इक्वेशन को और इस वाली इक्वेशन को, ठीक है, दोनों को कंपेयर कर सकते हैं यहाँ पर। तो जो एक्स का कोएफिशिएंट अपना माइनस फोर है यहाँ पर, तो यहाँ पर कितना है, माइनस टू एम है, तो यानी टू एम की वैल्यू मेरी फोर के इक्वल आ रही कंपेयर करने पे, और टू, टू एन की वैल्यू कितनी आएगी, देखो जब वाई का कोएफिशिएंट कंपेयर करूँगा मैं तो टू एन की वैल्यू कितनी आएगी मेरी, वो आएगी मेरी सिक्स के इक्वल। तो यहाँ से एम की वैल्यू टू आ गई और एन की वैल्यू थ्री आ गई। ठीक है, सिंपली उस मैंने क्या करा, मैंने अपनी पुट कर दी कैपिटल एक्स और कैपिटल वाई की वैल्यू, और जो इक्वेशन मिली उसको कंपेयर कर लिया मैंने, जो इक्वेशन मेरे को गिवन थी क्वेश्चन में, तो एम और एन की वैल्यू पता लग गई। और जहाँ पर एक कॉन्स्टेंट आई है पूरा, ये किसके इक्वल है, यहाँ पर ट्वेल्व के इक्वल है मेरा, क्योंकि ट्वेल्व उस साइड आके मेरा देखो यहाँ पर पॉजिटिव हो जाएगा ना ट्वेल्व, तो ये पूरे की वैल्यू ट्वेल्व के इक्वल है, यानी K minus M square minus N square ये पूरा ट्वेल्व के इक्वल है। अब एम और एन के लिए तो पता लगी गई, तो माइनस एम की वैल्यू है टू, टू का स्क्वायर फोर, एन की वैल्यू थ्री, थ्री का square nine equal to twelve, तो यानी के की वैल्यू कितनी हो गई, ये थर्टीन इसमें आके ऐड हो जाएगा, तो के की वैल्यू हो जाएगी यहाँ से अपनी ट्वेंटी फाइव के इक्वल, तो ये हो जाएगा अपना आंसर, यानी K equal to twenty five. Okay, thank you friends.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।